या आपको भी सपने में मरे हुए इंसान दिखाई देते हैं और आप उनको पहचानते भी नहीं है तो ये आपके पिछले जन के कोई परिजन हो सकते है जो अपनी अधूरी इच्छाय पूरी करने के लिए आपके पासा सकते है और अगर कोई ऐसी व्यक्ति आपके सपने में आये जो आपकी करीबी हो और वो भी इस दुनिया को छोड़कर चली गई हो तो आपको कैसा जटका लगेगा अगर कोई आपके सपने में आका परीजन व्यक्ति आये और वो भी मर चूका हो ऐसा तो उसके सपने में आने के कई सारे कारण हो सकते है जिसमें कुछ लोगों अपनी अधुरी इच्छाओं को पूरी कराने के लिए आते है तो कुछ लोग आपके उपर आने वाली परे शानी से आपको साफधान करने के लिए भी आते है कुछ ऐसी भी समस्याय होती है जो आपके जीवन में आने वाली होती है उससे आगाह करने के लिए भी कुछ प्रियजन आपके सपने में आ सकते है जब उस मरे हुए आदमी का सपना आता है तो आपको उस पर यकीन करना मुश्किल हो जाता है और लगता है कि ये सब सपना है कि ऐसा वास्तव में मेरे साथ हो रहा है पर उस सपने का प्रभाव आपकी जिंदगी पर आज भी आ सकता है या आने वाले कुछ समय में भी आ सकता है कुछ बार तो ऐसा होता है कि कोई करीबी मरने के समय बहुत ही गंभीर रूप से बीमार रहा हो और मरते समय भी बीमार रहा हो पर आपके सपने में वे एक्दम स्वस्थ नजर आने लगता है कुछ करीबी ऐसे भी होते है जो आपको पूरी जी दगी खुश देखना ही चाहते है आपको कभी दुखी देखना उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं होता ऐसे में वो आपके सपने में आकर आपको आगाह कर जाते है पर उसका असली मतलब हमको पता नहीं चल पाता जब वो घ झाल झाल